हलो डियर फ्रेंड तो इस वीडियो में हम सीखेंगे के हम गूगल फॉर्म पे क्विज कैसे बना सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल फॉर्मस एप तो वह आपके फोन में लिखा है तो आप इसे आप अपने फो के वह चेक भी अपने आप हो जाए और उसके मार्क्स भी खुद अपने आप चेको के शो हो जाए तो क्विज पे मैंने किया क्लिक देन सेम प्रसीजर जो मैंने फॉर्म में आपको बताया था प्लस के साइन पे करना है क्लिक फिर आपके पास option आएगी फॉर्मस और हमें बना सकते हो फॉर्म में लेकिन हमने बनाने है 25 question तो उसके लिए हमें क्लिक करना पड़ेगा जहां 50 बनाने है जितने भी question बनाने है उसके लिए हमें create blank quiz सबसे नीचे लिखा हुआ है इस पे क्लिक करना है तो यहां पर हमारे सामने title और description टाइटल में आप जो भी जैस यूनि टेस्ट हो रहे हैं तो आप यूनि टेस्ट लिख लीजिए और description में आप choose the correct option जा कुछ भी मैं short में लिख रहा हूं आप यहां पर briefly जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो उसके बाद मैंने किया plus के sign पर यहां पर click और सामने में रहा गए short answer, long answer, multiple choice, drop down, add section हमने यहां पर करना है multiple choice पर click तो first question हमारे पास आ गया यह तो first question मैं कुछ भी यहां पर बना रहा हूं सिर्फ as आपको बताने के लिए as example तो यहां पर है मैं लिख रहा हूं dash invaded India in 1739 तो अब मैं कर रहा हूं add option, add option first जो option है वो मैं यहां पर लिख दूँगा नादिर्शा second फिर add option करूँगा मैं यहां पर लिख दूँगा मैं टिपो सुल्तान फिर add option करूँगा और यहां पर मैं लिख दूँगा मुगल means कोई भी option हम दे सकते हैं तो इसमें जो right option है वो है नादिर्शा तो उसके लिए मैं नादिर्शा के सामने देखो टिक का sign बना इससे कर दूँगा मैं click और यह हो गया green means के जो answer है इसका नीचे नादिर्शा आ गया इसके बाद मैं नीचे कहीं भी click कर दूँगा और यह मेरा first question जो है वो बन चुका है ऐसे ही आप plus के sign पे करते जाओ click add multiple choice आप question बना सकते हो और उसकी जो सही options हैं वो आप add option में ऐसे कर सकते हो और जो सही option हो उसके सामने आपने click करना है और उससे green कर देना है यहां पर मैंने option नहीं दी इसलिए हुआ नहीं अगर आप काड़ना चाते हो तो यह सामने cross बना है उससे आप काड़ सकते हो और जो भी आपका answer होगा वो नीचे show हो जाएगा जैसे मैंने नादरिशा लिखा है और answer में वो show हो गया है और one mark लिखा हुआ है ठीक है नीचे या एक बनी हुए option required की अगर आप इसे click कर दोगे mean okay कर दोगे तो अगला जो question है वो तभी खुलेगा अगर वो इसका question का answer देंगे सही हो चाहे गलत हो लेकिन अगर आप इसका answer देंगे तभी next question खुलेगा अगर आप चाते हो कि as a paper होता है one two three ओपर नीचे question आए तो आप से required मत कीजिए तो फिर यह जो है वो series बाइस शो होगा जैसे मैंने पीछे एक बनाया हुआ paper वह मैं आपको दिखा देता हूं कि मेरे पास यह बना हुआ है एक paper कि यह दिखे मैंने बनाया था unit test one के quiz में यह वाला तो जब मैं वह व्यू question करता हूं व्यू quiz कि तो डुप्लिकेट में मैं आपके दिखाता हूं ऐसे शो हो जाता है यह सारा जो मैंने बनाया था paper तो अगर आप required नहीं करते हो तो फिर आपको यह ऐसे शो नहीं होगा फिर one by one question जो है वो आएंगे तो ऐसे आप बना सकते हो question और उसमें कुछ settings हैं वो मैं आपको बता दूं setting में जाकर आपने करना है welcome page पे start लिखाएगा यहां कुछ भी आप दे सकते हो unit test one start जो भी आप लिखना चाहो बच्चों से आपको क्या चाहिए user information में उनका नाम और यह नमबर test open करते हैं तो सबसे पहले उनसे name और उनका mobile नमबर पुछा जाएगा और जब वो उससे fill करेंगे तब ही test open होगा duration भी हम यहां पे देते हैं जैसे हमने पता है कि हमने 15 minute जो है हुई test का time दिया गया है हमें तो यहां पे हम set कर सकते है time 15 minute यह minute में हैं अगर 1 आ 2 आ जितना भी अपने देना है तो आप ताइम जहां से दे सकते हो तो 15 मिनट पहने डन कर दे 15 मिनट आ गया अलो मल्टिबर टैम्ट तो इस पे अपने जह अगर टिक हो तो उसे हटा देना है क्योंकि बच्चे एक बार ही सिर्फ टैस्ट कर सकते हैं बार बार उनको नहीं ऑप्षिन के वह एक बार करके फिर दुवारा से कर पाएं ऐसी ऑप्षिन नहीं देनी तो आपने यहां से टिक हटा देनी है शो क्विज रजर्ट यह बच्चों को शो ना हो तो इसलिए आपने बनाए है क्वशन तो शो क्वशन नंबर यह आपने टिक की करना है तो यह सारी ओप्षिन है आपने करके बाद में उपर लिखा हुआ है देखो सम्मिट कर दिना है ओके ठीक है सम्मिट करने के बाद आपका टैस्ट बन जाएगा और आप उससे फिर प्रिव्यू में देख भी सकते हो और जब बच्चों को submit करना है आपने test तो उसमें submit पे click करना है quiz create होगा और आपके पास यह link आजाएगा link को अपने copy करके बच्चों को personally forward जो करदना है अपने WhatsApp पे so I hope आपको पता चल गया होगा अगर कुछ समझ ना आया हो तो आप मुझे comment करके पूसकते हो कि quiz में यह कैसे करना है thank you so much